जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों डिस्कनेक्शन सीरीज में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं disconnection in Michael addition reaction. PG students की काफी दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर हमारे एग्जाम आ रहे हैं तो कुछ कर दीजिए। तो बच्चों खुश हो जाइए, आपके लिए आज लेके आए हैं disconnection in Michael addition reaction. आइए आज हम लोग सीखते हैं कि Michael addition reaction के अंदर डिस्कनेक्शन कैसे किया जाता है। It is the example of disconnection in one five difunctional compounds. बच्चों Michael addition reaction में जो डिस्कनेक्शन होता है वो वन फाइव डाईफंक्शनल कंपाउंड्स का किया जाता है। Product of Michael addition is one five dicarbonyls. बच्चों Michael addition reaction के अंदर जो बनने वाले प्रोडक्ट होता है वो वन फाइव डाई कार्बोनिल कंपाउंड्स होते हैं, इसलिए यहाँ पर जब हम लोग डिस्कनेक्शन करेंगे वो मेनली किया जाता है वन फाइव डाई कार्बोनिल कंपाउंड का, यानी कि ऐसा कंपाउंड हो जिसके अंदर फर्स्ट और फिफ्थ पोजीशन पे कार्बोनिल ग्रुप का होना जरूरी है। Disconnection in Michael addition takes place via alpha beta position to give positive and negative fragment और सिंथन्स। बच्चों यहाँ पे Michael addition डिस्कनेक्शन में आपको जो यहाँ पे बॉन्ड ब्रेकिंग स्टार्ट करनी है वो अल्फा बीटा पोजीशन के बीच से करनी है, जिससे आपको पॉजिटिव और नेगेटिव सिंथन या फ्रेगमेंट मिलेंगे। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो आपके सामने यहाँ पे दो टारगेट मॉलिक्यूल्स दिखाई दे रहे हैं, एक लेफ्ट में और एक राइट में आप देख सकते हैं। इन दोनों कंपाउंड को अगर आप देखें तो ये डाइकीटोन कंपाउंड्स हैं, जो आपको ऊपर बताया था कि Michael addition reaction के अंदर वन फाइव डाई कार्बोनिल कंपाउंड्स बनते हैं। काउंटिंग करके देख लेते हैं क्या हम लोग सही कह रहे हैं गलत कह रहे हैं। वन टू थ्री फोर फाइव आप देख सकते हैं पहला कंपाउंड जो पहला टारगेट मॉलिक्यूल है वो वन फाइव डाई कार्बोनिल कंपाउंड है, और दूसरे वाला भी अगर आप काउंटिंग करते हैं तो वन टू थ्री फोर फाइव इसके अंदर भी वन फाइव डाई कार्बोनिल ग्रुप है। तो दोनों कंपाउंड जो है वन फाइव डाई कार्बोनिल कंपाउंड्स हैं। क्लियर हुआ आपको? और अगर आप इनमें रेट्रोसिंथेसिस या डिस्कनेक्शन करते हैं तो ये कहलाएगा disconnection in Michael addition reaction. आपको यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा होगा कि फंक्शनल ग्रुप से जो अगला कार्बन होता है वो अल्फा होता है, उससे अगला बीटा और फिर गामा। अगर आप लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं तो फोर्थ कार्बन अल्फा हो जाएगा और थर्ड वाला बीटा हो जाएगा। क्या आप ये समझ पा रहे हैं? ऐसे ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कार्बोक्सिलिक ग्रुप इसमें जो है प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है, इससे वाला जो अगला कार्बन होगा वो अल्फा होगा और उससे अगला बीटा। तो यहाँ पे जो डिस्कनेक्शन करेंगे आप Michael addition डिस्कनेक्शन के लिए वो अल्फा और बीटा के बीच से करेंगे। फ्रेगमेंट और synthon having beta carbon will possess positive charge while other will have negative charge. बच्चों जब आप यहाँ पे डिस्कनेक्शन करेंगे तो यहाँ पे जो फ्रेगमेंट या जो सिंथन आपको दिखाई देंगे उसमें आपको ध्यान देना है कि वो फ्रेगमेंट या वो सिंथन जिसमें बीटा कार्बन जाएगा, ये वाला बीटा कार्बन जाएगा, उसके ऊपर आपको पॉजिटिव चार्ज लगाना है बीटा कार्बन के ऊपर, और जो बाकी बचा हुआ फ्रेगमेंट होगा जैसे कि यहाँ पे ये बचेगा, वहां पे आप उस फ्रेगमेंट में लगाएंगे नेगेटिव चार्ज। क्या ये आपको क्लियर है? आइए एग्जाम्पल के साथ क्लियर करेंगे हम। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा टारगेट मॉलिक्यूल है, इसमें आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे अल्फा और बीटा पोजीशन बिल्कुल क्लियर है। तो यहाँ पे जो डिस्कनेक्शन होगा, बॉन्ड ब्रेकिंग होगी, वो अल्फा और बीटा के बीच से होगी कुछ इस तरीके से। और जब यहाँ से बॉन्ड टूटेगा तो आपको दो फ्रेगमेंट कुछ ऐसे दिखाई पड़ेंगे। इन फ्रेगमेंट पे आपको चार्ज लगाना है। तो आप देखिए बीटा कार्बन किधर है सर? बीटा कार्बन तो रिंग वाला है, तो जहां पे बीटा कार्बन जाएगा उस वाले फ्रेगमेंट पे आप पॉजिटिव चार्ज लगाएंगे, जबकि दूसरे वाले पे यानी कि अल्फा कार्बन वाले फ्रेगमेंट पे आप नेगेटिव चार्ज लगाएंगे। In positive synthan, removal of hydrogen, that is dehydrogenation, leads into unsaturation, while negative synthan leads into dicarboxylic acid. बच्चों आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे जो आपका पॉजिटिव सिंथन है और जो नेगेटिव सिंथन है ये कन्वर्ट होते हैं सिंथेटिक इक्विवेलेंट में, और सिंथेटिक इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करने के लिए आपको यहाँ पर जहां पर जो आपका पॉजिटिव सिंथन है यहाँ पर डीहाइड्रोजनेशन होगा, यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा और रिंग के अंदर डबल बॉन्ड आ जाएगा। क्लियर है आपको? और ये जो आपका नेगेटिव फ्रेगमेंट है यहाँ पर नेगेटिव वाले कार्बन पे कार्बोक्सिलिक ग्रुप यहाँ पे कंबाइन होगा, जिससे आपको ये नेगेटिव सिंथन जो है ये कन्वर्ट हो जाएगा डाइकार्बोक्सिलिक सिंथेटिक इक्विवेलेंट में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपके सिंथन हैं जो आपको ऊपर मिले थे। तो यहाँ पे अगर हम लोग पहले रूट से जाते हैं तो पहली पॉसिबिलिटी यहाँ से कुछ ऐसी होती है। कैसी होती है सर? देखिए यहाँ पर आपको दो हाइड्रोजन दिखाई दिखाई दे रहे हैं। जो कैटायन से एडजेसेंट कार्बन है वो sp3 hybridise है, उसके पास दो हाइड्रोजन है, लेकिन हमें तो सिर्फ एक से वास्ता है तो हमने इसलिए यहाँ पर एक हाइड्रोजन दिखाया हुआ है। तो पहली पॉसिबिलिटी ये है बच्चों कि यहां से ये हाइड्रोजन बाहर निकल जाए H plus बना के और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट हो जाए। अगर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर शिफ्ट होते हैं तो ये आपको मिलने वाला सिंथेटिक इक्विवेलेंट कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। और आप पे बताया था आपको कि यहां पर जो आपका एनायनिक सिंथन है वहां पे आपको लगा देना है कार्बोक्सिलिक ग्रुप, तो ये आपका बन गया डाइकार्बोक्सिलिक एसिड और ये आपका बन गया बच्चों इनोन। क्लियर है? साइक्लोहेक्सीन ऑन आपका सिंथेटिक इक्विवेलेंट बन गया है। अब यहां पे अगर दूसरी पॉसिबिलिटी के लिए जाते हैं कि सर यहां से भी तो हाइड्रोजन निकल सकता है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप भाई, काहे नहीं निकल सकता है, निकाल के मानेंगे जब आपने कह दिया है तो। तो देखिए जब आप यहां से निकालेंगे तो डबल बॉन्ड तो यहां पे आ जाएगा, क्लियर है? चार्ज आपका खत्म हो जाएगा। ये बन गया आपका और हमारा सिंथेटिक इक्विवेलेंट। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सही है? ये आपको बिल्कुल भी नहीं बनाना है, क्योंकि ये फेवर करेगा ही नहीं। काहे फेवर नहीं करेगा सर? क्योंकि आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपका डबल बॉन्ड आए वो आपका कॉन्जुगेशन में होना चाहिए। देखिए डबल सिंगल डबल ये कॉन्जुगेशन में है, लेकिन ये कॉन्जुगेशन में नहीं है। तो ये वाला जो आपने यहाँ पे अप्रोच अप्लाई की है ये आपके लिए गलत हो गई है। ये आपको अप्लाई नहीं करनी है। आपको हमेशा हाइड्रोजन इस तरह से बाहर निकालना है कि आपका जो कीटोनिक ग्रुप होगा उसके साथ बनने वाला डबल बॉन्ड जो है वो कॉन्जुगेशन में आ जाए। ये कॉन्जुगेशन में है बट ये कॉन्जुगेशन में नहीं है, इसलिए ये वाला आपको डिस्कनेक्शन अप्रोच यूज करनी है। यहां से कुछ इस तरीके से हाइड्रोजन को बाहर निकालना है। भाई समझ पा रहे हैं आप, हैं? चलिए फिर आगे आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे एफ जी आई याद कीजिए सर, एफ जी आई होता है फंक्शनल ग्रुप इंटरकन्वर्जन। यहाँ पे आप देख सकते हैं एफ जी आई एस्ट्रीफिकेशन के बाद जो हमारा ऊपर आया था सिंथेटिक इक्विवेलेंट वो कन्वर्ट हो गया है स्टेबल डाइएस्टर में। क्लियर है आपको? तो बच्चों यहां पर आपको दो सिंथेटिक इक्विवेलेंट मिले हैं Michael addition reaction में, एक ये वाला और एक ये वाला। अब हम लोग बढ़ेंगे अगले स्टेप की तरफ, जहां पे हम लोग देखते हैं प्रपोज्ड और suggested synthesis for the given target molecule. भाई जो टारगेट मॉलिक्यूल आपको ऊपर दिया था उसका सजेस्टेड या प्रपोज सिंथेसिस तो दिखाओ। तो आइए दिखाते हैं ना। तो बच्चों ये है हमारा प्रपोज्ड और suggested synthesis for the given target molecule. ये हमारे दो सिंथेटिक इक्विवेलेंट अभी आपने देखा था। यहाँ पे पहली कंडीशन में बेस होता है और फर्दर यहाँ पे एसिडिफाई करते हैं, एसिड की प्रेजेंस में इसको हीट करते हैं, जिससे आपको आपका टारगेट मॉलिक्यूल मिल जाता है। दोनों ये कंडेंस हो जाते हैं और ये रिएक्शन कहलाती है Michael addition reaction. क्या ये आपको क्लियर है? मैं जानता हूं अभी भी कुछ बच्चों को होगी शंका, भाई मत करो शंका, बजाओ नॉलेज का डंका। तो उसके लिए मैं आपको एक प्रैक्टिस प्रॉब्लम देता हूं, आप उसको प्रैक्टिस कर लीजिए। डेफिनेटली आपको disconnection in Michael addition reaction clear हो जाएगा सदा के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल गई है एक प्रॉब्लम जिसमें आपको टारगेट गिवन टारगेट मॉलिक्यूल का देना है सजेस्टेड और प्रपोज सिंथेसिस। यहाँ पे आपको डिस्कनेक्शन करना है और डिस्कनेक्शन के बाद आप इसके बनाएंगे स्टार्टिंग मटेरियल या सिंथेटिक इक्विवेलेंट और बाद में दिखाएंगे इसका प्रपोज सिंथेसिस। तो उसके लिए आपको डिस्कनेक्शन करना पड़ेगा। डिस्कनेक्शन आप जानते हैं ये है one two three four five. Sir ये वन फाइव डाई कार्बोनिल कंपाउंड है, क्लियर हो गया।
सर ये हमारा Michael addition प्रोडक्ट है। यहाँ पे डिस्कनेक्शन जो होता है वो अल्फा बीटा बॉन्ड के थ्रू होगा, अल्फा बीटा पोजीशन के बीच से बॉन्ड ब्रेक होगा। क्या आप समझ पा रहे हैं? और जब यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होगा तो आपको दो फ्रेगमेंट मिलेंगे। आपको बताया था कि जहाँ पर बीटा कार्बन जाता है, फिर से बोलता हूँ, जहाँ पे बीटा कार्बन जाएगा वहाँ पर उस फ्रेगमेंट में आपको देना है, बताइए बताइए कौन सा चार्ज? बिल्कुल सही बोल रहे हैं, उस फ्रेगमेंट में देना है आपको पॉजिटिव चार्ज। तो देखिए मैंने यहाँ पर लगा दिया है पॉजिटिव चार्ज, और जो दूसरा फ्रेगमेंट यहाँ पे बचेगा जी उस पे लगा दिया है मैंने कौन सा चार्ज, नेगेटिव चार्ज। भाई आप समझ पा रहे हैं ना। उसके बाद आपको याद होगा यहाँ पे सर होता है डीहाइड्रोजनेशन, जो आपका कैटायनिक कार्बन है, कैटायनिक साइट है, उससे अगले कार्बन से आप यहाँ से हाइड्रोजन को रिमूव करते हैं कुछ इस तरीके से। पहले वाले क्वेश्चन में दो पॉसिबिलिटी थी, लेकिन यहाँ तो कोई दिक्कत है ही नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे बन गया है आपका डबल बॉन्ड आ गया, और ये कॉन्जुगेशन का एक पार्ट है, कॉन्जुगेशन में आ रहा है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। अब बात करते हैं, आपको बताया था कि यहाँ पे जो एनायनिक फ्रेगमेंट बनेगा उस वाले कार्बन के ऊपर आपको जोड़ देना है। फिर से बोलता हूँ, बताइए क्या, याद कीजिए, कार्बोक्सिलिक ग्रुप, सही बोला आपने, तो ये जोड़ दिया हमने कार्बोक्सिलिक ग्रुप। अब देखिए ये तैयार हो गए हैं हमारे सिंथेटिक इक्विवेलेंट, ये हमारे सिंथेटिक इक्विवेलेंट हैं। और ये जो आपने ऊपर बनाए थे ये क्या थे जी, सिंथन्स। क्लियर है? ये देखिए, ये आप इनको अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन चूँकि बात एग्जाम की होती है तो बच्चों आपका ऑब्जेक्टिव एग्जाम तो है नहीं, तो रिटन एग्जाम में आपको ये सब चीजें दिखानी पड़ती है कि भाई सिंथन कौन सा होगा, सिंथेटिक इक्विवेलेंट कौन सा होगा। और जैसे ही आप सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स पे पहुँचते हैं वो बन जाते हैं आपके स्टार्टिंग मटेरियल। अब आप रेडी हैं किसके लिए, प्रपोज सिंथेसिस के लिए। तो आइए देखते हैं। और सर देखिए ये हमने उठा लिए यहाँ से सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स, इन दोनों को हमने कंबाइन करा दिया है। पहली कंडीशन बेस की प्रेजेंस में हीट करते हैं, followed by the dilute acid and heating. तो आप जैसे ही दो कंडीशन अप्लाई करेंगे यहाँ से आपको मिल जाएगा आपका और हमारा टारगेट मॉलिक्यूल। सर देखिए यही तो था टारगेट मॉलिक्यूल आपका, और ये बन गया है आपका टारगेट मॉलिक्यूल। तो आपने देखा कैसे हमने Michael addition reaction में यहाँ पे डिस्कनेक्शन अप्रोच को अप्लाई किया है।
बच्चों अगली वीडियो में हम लोग रॉबिन्सन एनिलेशन में डिस्कनेक्शन देखेंगे। अगर आज आपको Michael addition क्लियर हो गया है तो डेफिनेटली वो भी क्लियर हो जाने वाला है। बस Michael addition में ध्यान रखिएगा, एक डिस्कनेक्शन होता है, एक बॉन्ड टूटता है, लेकिन रॉबिन्सन एनिलेशन डिस्कनेक्शन में वहाँ पर दो बॉन्ड का डिस्कनेक्शन होगा। क्या ये आपको क्लियर है?